हेलो दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों? आज आपको फिर बताने वाले EPS 95 से संबंधित एक और नया अपडेट आ गया है। आपको कल बता देते हैं कि कल की डेट के अंदर अशोक रावत जी को दिल्ली बुलाया गया था EPFO ने eps 95 pension से संबंधित बात करने के लिए, और क्या बात हुई थी वह हम आपको बताएंगे और नया अपडेट आपको बता देते हैं किस प्रकार की जो बातें हुई है वो सभी आपको बताएंगे। नया है, लेटेस्ट न्यूज आपको दे रहे हैं EPS 95 pension से संबंधित, और उन्होंने एक ज्ञापन भी किस प्रकार से दिया है, सौंपा है एक प्रपत्र के द्वारा, और पूरी डिटेल्स आपको इसका EPS 95 से संबंधित नया अपडेट बता देते हैं। तो दोस्तों इसमें पूरा डिटेल्स हम आपको समझाएंगे। EPS 95 pension से संबंधित वृद्धि को लेकर NAC राष्ट्रीय संघर्ष समिति के कमांडर अशोक रावत जी के EPFO ने एक महत्वपूर्ण मीटिंग के लिए यहां दिल्ली बुलाया था। कल की बात है, बैठक में EPFO के साथ हुई बैठक में ये कुछ निर्णय लिए गए थे और कुछ उस पर निष्कर्ष निकला था और के बारे में आपको समझा रहा हूं और बता रहा हूं। अपडेट मैं आपको जो दे रहा हूं आपको यहां देख लेना है कि एक कुछ इमेज मैं आपको दिखा रहा हूं, एक न्यूज़पेपरों के अनुसार फोटो के माध्यम से समझा भी रहा हूँ। यहाँ पर आप कटिंग के एक देख सकते हो और पूरा इसको डिटेल्स में आपको बता रहा हूँ। भविष्य निधि संगठन EPFO ने EPS 95 पेंशनरों के साथ एक महत्वपूर्ण बैठक की थी जिसके अंदर आयोजन किया था। इस बैठक का उद्देश्य पेंशनरों की लंबित मांगों पर चर्चा करना था या देश भर के लगभग 77 लाख EPS 95 pension भोगियों को आ, सरकार द्वारा लागू की गई नई pension scheme यूपीएस के बाद अपनी न्यूनतम पेंशन बढ़ाने की उम्मीद कर रहे हैं। EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत ने बताया कि केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त रमेश कृष्णा मूर्ति के साथ हुई बैठक में न्यूनतम पेंशन 7,500 प्रति माह महंगाई भत्ता और पति पत्नी को मुफ्त मेडिकल चिकित्सा सुविधा भी प्रदान करे। सुविधा जैसी प्रमुख मांगों पर उन्होंने चर्चा की थी और 10 साल की अगर सर्विस कर लेते हैं तो ऐसी सुविधा पर उन्होंने बताया कि सुविधा जैसे कि 25 साल भी सर्विस कर लेते हैं तो उनको किस प्रकार से उनको बेनिफिट मिलना चाहिए और उनको किस किस प्रकार से उसको EPS 95 pension संबंधित लाभ दे हो, इस सब बेनिफिट को बताया गया है। इस पर चर्चा की गई थी और उस पर कुछ अच्छे सुझाव मिले थे, अच्छी बात हुई थी, जिससे ये जो चर्चा हुई थी इस समिति के बाद जो मुद्दा उठाया गया कि सभी सुझाव पर अच्छा अब आया है निष्कर्ष। और दिनों के कुछ दिनों के अंदर यहाँ पर आपको बता देते हैं कि बैठक होगी, फिर उसके बाद यहाँ पर मीटिंग कुछ की जा सकती है। समिति पदाधिकारियों ने बताया कि सरकार यूपीएससी के तहत अपना अनुशंसन अट्ठारह पॉइंट पाँच परसेंट की दर से जब दे सकती है तो EPS 95 के तहत वह एक पॉइंट सोलह परसेंट क्यों दे रही है। इसके अनुसार न्यूनतम पेंशन की जो उन्होंने मांग की थी वह सात हज़ार और जो लास्ट है वो पाँच सौ होना चाहिए। कुछ इस प्रकार का जो डिमांड किया गया था EPS 95 से संबंधित। राष्ट्रीय महासचिव अशोक सिंह राजावत ने बताया कि एक और बैठक चल रही थी EPFO मुख्यालयों में और बैठकें हो रही थी, और दूसरी तरफ देश भर के जो कार्यालय है उन्होंने अब प्रधानमंत्री और श्रम मंत्री के नाम पर ज्ञापन सौंपे जा रहे थे और उनको ये दिया जा रहा था लेटर लिख लिख के। और वहीं पर EPFO के द्वारा जो चलाया जा रहा है ना निधि आपके निकट कार्यक्रम, आपको पता होगा हर सत्ताईस तारीख को ये चलता है, हॉलीडे के दिन इसको टाल दिया जाता है, बाय चांस इसको आगे बढ़ा दी जाती है डेट, ठीक है। तो ये निधि आपके निकट जो कार्यक्रम होता है इसके तहत प्रधानमंत्री और श्रम मंत्री को यहाँ पर ज्ञापन सौंपे जा रहे थे इनके माध्यम से। और इस बैठक में सीएफसी चंद्रमौली चक्रवर्ती, अपराजिता चकी और शुभम अग्रवाल और इनके अलावा जो समिति है उनके वरिष्ठ सदस्य उपस्थित रहे थे। और जबकि NAC सलाहकार संघर्ष समिति के कमांडर अशोक रजा रावत और वीरेंद्र सिंह रजावत भी शामिल थे। पीएन पाटिल राष्ट्रीय सचिव रमेश भगवान, राजीव भटनागर जी और राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष बी एस नारखेड़े, मोर्चा की राष्ट्रीय अध्यक्ष शोभा आर एस, राष्ट्रीय सचिव सो सरिता नारखेड़े को उम्मीद है कि इस बैठक में परिणाम स्वरूप बहुत अच्छी मांगों पर सरकार जल्द ही कोई एक्शन करेगी, सकारात्मक रहेगी, ठीक है। बैठक के बाद कमांडर अशोक राजा रावत जी ने यह यहाँ पर यह कहा है कि उनके संबोधित किया, जो सोशल मीडिया होता है उनके पास आए थे, उनसे सवाल जो किए थे उन्होंने उनकी बात का उन्होंने जवाब भी दिया है। और EPS 95 के तहत जो वृद्धि हुई है या फिर पंद्रह दिन के अंदर जो भी निर्णय लिया जाएगा और उस बात को वे पंद्रह दिन बाद फिर एक बैठक होगी उसके अंदर ये बताया जाएगा। और यहाँ पर पंद्रह दिन के बाद जो भी होगा EPFO फिर से पंद्रह दिन के बाद उनको एक बैठक के अंदर बुलाएगा और वहाँ पर जो भी निर्णय लिए जाएंगे, जो भी बात होएगी उनको हम आपके सामने फिर दोबारा पेश करेंगे, अपडेट आपको हम देंगे, ठीक है। और अगली बैठक यहाँ पर पंद्रह दिन के अंदर ही होगी, मैं आपको इसके माध्यम से बता रहा हूँ, मेरे चैनल के माध्यम से जो भी होगा आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिल जाएगा, अपडेट मैं आपको देता रहूँगा। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा होगा ना तो आपको यह मैटर्स पूरा समझ में आ गया होगा। और जो भी EPS 95 से संबंधित जो अपडेट आता रहता है वह मैं आपको हमारे चैनल के माध्यम से बता बताता रहता हूँ। और EPS 95 से संबंधित, EPS से संबंधित और यहाँ पर यूपीएस से संबंधित और पीएफ से संबंधित जो भी आपको अपडेट चाहिए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लेना, आपसे निवेदन है, आपको हर अपडेट मेरे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। तो दोस्तों मिलते हैं नए नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।